दोस्तों अगर आप competition exam की त्यारी करते हो तो आपको इस वीडियो को end तक complete जरूर देखना चाहिए क्योंकि अगर बात करें वे competition exam की तो हर exam में computer basic knowledge का syllabus जरूर add किया जाता है और computer basic knowledge में एक बहुत ही important topic होता है Microsoft Office related जिसमें की Microsoft Excel, Word और Powerpoint का जिकर जरूर होता है और इन तिनों software के बारे में question जरूर पुछे जाते हैं चाहिए वो पटवार exam हो चाहिए रास्तान पुलिस exam हो चाहिए रास्तान का certification course जैसे की RSITO या triple C का exam हो तो Microsoft Excel, Word और Powerpoint से related question जरूर पुछे जाते हैं और आज की वीडियो में हम आपके लिए लेके आएं Excel, Word और Powerpoint के 40 most important question तो दोस्तों वीडियो को end तक जरूर देखना और वीडियो देखने के बाद हमें comment करके जरूर बताना भी इन 40 question में से आपको कितने question ओलेड़ी आते थे तो नमस्कार दोस्तों मैं मौन सुथार और स्मार्ट काउंटिंग आरसनार के YouTube चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूं तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक आपसे छोटी सी request अभी तक आपनी इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जुरूर कर लेना और साथ में बैल आइकन का बटन प्रेस करके ओल नोटिफिकेशन पर भी जुरूर क्लिक कर लेना क्योंकि हम इस चैनल पर इसी तरीके की आपके लिए knowledgeable वीडियो लाते रहते हैं तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ही वीडियो तो दोस्तों आज का पहला question एकादिक वरकसीट और चार्ड से मिलकर एक Excel दस्तावेज का निर्माण होता है उसे क्या कहते हैं तो इसका सही answer workbook Question number second Excel में से एक सेल किन वस्तूँ को Excel में एक सेल में किन वस्तूँ को समिल कर सकते हैं तो हम इसमें साब्दा एक सामगरी संक्या, फॉर्मूला फंक्शन, नंबर, मुदरा, परते को, विराम, चिन, यानि कि इन सभी को एक सेल में सामिल कर सकते हैं, जो इसका सही आन्सवर उप्रॉक्ट सभी यानि कि D-Option बिल्कुल सही रहेगा तो इसका सही आन्सवर रहेगा, तो इसका बिल्कुल सही आन्सवर क्या रहेगा तो इसलिए क्विश्चन को भी ज्यान से देखना है और उसके आन्सवर को भी बिल्कुल केरफुली देखना है तो क्विश्चन नंबर चार, एकसल में बनने वाली सीट को निमन में से क्या का जाता है तो सही आन्सर इसका सप्रेड सीट क्विश्चन नंबर पांच, हम अपनी वर्क शीट में हाइपर लिंक को निमन में से कि शोटकेट के को दबा कर जोड सकते हैं तो इसका सही आन्सर रहेगा इसका कंट्रोल प्लस के यानकि सी ओप्सन इसका बिल्कुल सही रहेगा क्विश्चन नंबर चाहे फ्रेड फाइन फोर्मूला होते हैं जो कि सवत गणना का कार्या करते हैं तो सही आन्सर इसका फंक्शन यानकि फंक्शन फ्रेड फाइन फोर्मूला होते हैं जो कि automatically calculation का कर्या करते हैं question number 7 पहले वाली worksheet पर जाने के लिए हम कौन सी shortcut की का उप्योग करेंगे तो सही answer इसका control plus page app अगर इस ते पहले जाएं भी पहले वाली worksheet के बाद में अगर किसी worksheet पर जाना हो तो उसके लिए हम करेंगे control plus page down का उप्योग question number 8 formula में शुरू से अंत के cell के address द्वारा adjust range निर्जिष्ट होती है और इसे किस के द्वारा पर्थक करते हैं तो इसका सही answer colon question number 9 page के उपरी margin में sit text को कहते हैं तो सही answer इसका header अगर question को इस तरीके से पूचे जाए विए page के निचले margin में जो sit text होते हैं उसे क्या कहते हैं तो उसे हम बोलते है footer तो उपर की तरप से पूचा किया है तो इसे हम header बोलते है question number 10 ms excel 2010 में template file का extension नाम है तो dot xlx question number 11 word processing को किस के दुवारा विक्सित किया जाता है तो सही answer इसका Microsoft का यानकि Microsoft company के दुवारा word processing को विक्सित किया जाए question number 12 विविंट apps वर commands को संक्षित करना और topic के अधार पर document कारियों के लिए command के सम्मूओं को बनाता है तो बिल्कुल सही answer इसका ribbon option यानकि a option बिल्कुल सही रहेगा question number 13 word document में निया paragraph रारम करने के लिए कौन से कीज का इस्तेमाल होता है तो सही answer इसका इंटर कीज का यानकि किसी भी paragraph end पेज हम इंटर प्रेस करते है तो next page है जो automatic ही open हो जाता है question number 14 document में सबसे उपर दिखाई देती है उस document और program के नाम को दरसाता है तो सही option इसका title bar question number 15 world में viewing area दिखने वाली सक्तिन area को गठाता और बठाता है तो सही answer इसका zoom slider question number 16 किसी line के प्रेरम में पूँजने के लिए कौन सी कीज का उप्योग करते है तो सही answer इसका home कीज question number 17 आप अपने विचारों और योजनाओ को अनेग प्रकार से विवेस्तित कर प्रदस्तित कर सकते है तो table के दोबार हम अपने विचार और योजनाओ को विवेस्तित कर सकते है question number 18 Microsoft Word 2010 निमन में से कौन सा tab by default नहीं होता है तो जो design का जो tab होता वो by default नहीं होता है बदलने की अनुमती देता है तो जो font menu वार होता है उसमें font के size को कम ज़्यादा कर सकते है या font की जो celly है यानि की font का जो style होता है वो हम home table में set कर सकते है question number 20 एक text को strike through करने से तात परे है यानि की सही आमस्वरिस का चैनित text के मद्याबाग में एक रेका कीजना तो यह text through का मतलब किसी भी सबत के बिल्कुल 20 में रेका कीजना question number 21 powerpoint 2010 में slide transaction उपलब्ध होते है तो dissolve भी होता है, wipe cuts भी होते है और standard fare भी होता है यानि की उप्रोक सबी question number 22 motion path क्या है तो एक slide पर items को move करने की वेदी को motion path का जाता है question number 23 presentation का print किस के रूप में ले सकते हैं तो print preview, speaker notes या hands out तो सही आमसु रहेगा इसका B और C दोनों ने की speaker notes और hands outs दोनों के रूप में print ले सकते हैं question number 24 slide के पीछे insert कर सकते हैं clip part भी हो सकता है, picture भी हो सकता है, background, color भी हो सकता है या music option आए, तो वो भी बिलकुल सही होता है यानकी audio या video question number 25 जदी उपयोग करता सिदे MS power point 2010 में slide show के दोरान slide number 4 पर जाना चाता है तो कौन सी shortcut की इसका उपयोग होगा तो सही answer इसका 4 plus enter अगर 5 पर जाना चाहिए तो 5 plus enter यानकी इंटर बटन को जुरूर प्रेस करना होगा question number 27 power point दरस्य जो की केवल text, bullet और सिसक को दरसाता है तो सही answer इसका outline view question number 27 power point के परस्तूति करण में duplicate slide को जोडने के लिए परयोग करते हैं तो control D यानकी एक slide का duplicate slide बढ़ाने के लिए control D option का use किया जाता है question number 28 power point में परतेग पेज कहलाता है तो सही answer इसका slide अगर ये question पुछा जाए भी Microsoft Word में परतेग जो document होता है पेज होता है उसके जो कहलाता है तो उसे हम बोलते हैं document question number 29 power point परस्तूति करण में hyperlink को डालने के लिए समसित कुझी के परयोग में लाए जाती है तो सही answer इसका control plus K question number 30 नेमन में से कौन सा फाइल का परारूप windows power point में जोड़ा जा सकता है तो .jip भी हो सकता है .jpg भी हो सकता है .wab हो सकता है यानि कि उप्रोक्ट सभी option हम को power point में जोड सकते हैं तो .jif की full form भी आपको पताओने चाहिए .graphics intercharge format और .jpg की joint photographic expert group तो ये full form भी competition exam में या RCIT के exam में या triple C के exam में जुरूर पुछी जाते हैं question number 31 bullets and numbering tools को उप्योग किस के लिए किया जाता है तो सही answer इसका list बढ़ाने के लिए question number 32 किस का समन्द text की formatting से नहीं है तो line spacing भी text से समन्दित है margin change भी text से समन्दित होता है और text spacing भी text से समन्दित होता है यानि कि searching option है जो text की formatting से समन्दित नहीं रखता है तो सही answer इसका searching हो जाएगा question number 33 निमन में से कौन सा menu columns बनाने के उप्योग होता है format question number 34 MS Word में किस layout में page का margin दिखाई देता है तो सही answer इसका print layout में question number 35 formatting toolbar में font की minimum और maximum size होती है तो ये बात हम Microsoft Word की वरी है तो इसमें जो minimum जो size होता है वो हम 8 कर सकते हैं और जो maximum वो 72 कर सकते है formatting में formatting toolbar में question number 36 MS Excel 2007 में एक document को देखने के लिए निमन में से किन तरीकों का उप्योग किया जाता है तो full screen reading भी सही option है print layout भी है web layout भी है यहनकी उप्रोक्त सभी 2007 के document को हम इन तीन तरीकों से देख सकते है question number 37 निमन में से कौन सा MS Excel से सम्मन्दित है तो slide option PowerPoint के लिए होता है और spread seat है जो Excel से सम्मन्दित होता है तो सही option है उप्योग के लिए एक interactive pivot table बनाने के लिए आप Microsoft Office web नाम के गटा का उप्योग करते है तो सही answer इसका pivot table report question number 39 Excel में कौन सा function Excel में वर्णों की संख्या को गिनता है तो सही option होता है lt यानिकि lt एक function है जो कि cell में वर्णों की संख्या को गिनता है question number 40 Excel में cell में current data current date दर्ज करने का shortcut क्या है यानिकि shortcut keys हम इसे control प्लस और यह इस टाइब के semicolon को निसान अगर प्रेस करेंगे तो उस cell के अंदर आज की जो हमारी current date होगी as per computer date के अमसार वो date वहाँ पर automatic ही print हो जाती है यानकी automatic वो जो है type हो जाती है तो दोस्तों यह थे आज के most important 40 question और next video हम आपके लिए लेके आएंगे operating system और internet से related most important question जो कि ज़्यादा तर competition की exam में RCAIT और triple C के exam में पुछे जाते हैं तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो like जरूर कर देना और दोस्तों के साथ इसे share भी जरूर कर देना वीडियो कैसे लगी आप यह भी हमें comment करके जरूर बताना तो दोस्तों मिलते हैं next वीडियो में के ने topic के साथ